लोटस आयर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पर्च वादरी आज हम बात करेंगे क्या एयर पॉट्स का लंबे समय तक इस्तिमाल करने से ब्रेंड कैंसर होता है तो आई सुरू करते हैं आज के वीडियो लेकिन उसे पहले बोलना चाहूंगा चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्क्राइब कर लें बैल आइकून की घंटी बजा दें जिससे हमारे आने वाले सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले दाई सुरू करते हैं आज के डिश्टल दुनिया में हर समय कुछ ना कुछ नए गजट्स बाजार में लांच हो रहे हैं कि बीते बर्सों में लांच हुआ मोबाइल आज हर बेक्त की जेब का एक मुक्त हुष्सा बन गया है कुछ सोचल फ्रेट फार्म यूबां को अपनी यूर आकर सित्थ करते हैं यही वजह है कि हर आयूबर्ग के लिए आज मोबाइल के बिना दिन बिता पाना मुश्किल हो fabulous आपने एयर्फोन या एईयर्पोर्ट को कान में लगाने के बाद बहर की आवाज ना सुनाई पढ़ने के कारण होने वाल कए हाथ सोक के बारे में सुना हो गाई ऐसे में लोगों के मन में प्रस्ण उटता है क्या एईयर्फोन या कान या ब्रेयंट टूमर और कैंचर की वजय बन शकते यह लूट पॉस्ट बुल्टूट ब्लूट तकनीक का उप्योंग Excel रेटेक्शन कि उत्पन 16 इठीश है रेट को देने को सीधे नुक्सान नहीं पहुचाता है मोबाइल फोन वाइफाई और माइक्रो बैब जैसे अन्य डिवाइस भी रिडियो फुकेंसी रिडिशन का उप्योग करते हैं इयरपोर्ड या इयरफोन से ब्रेंट ट्यूमर या कैंसर पर की गई रिशर्च में इस बात की पूष्ट नहीं हुई है लेकिन इयरफोन या इयरपोर्ड में तेज आवाज में लंबे समय तक इस्तिमाल करने से सुनने की चंता प्रवाववित हो सकती है साथ ही तीज आवाज आपका सिर्दर्द को बढ़ा सकती है इसके अलबह इस से आपकी नीद भी पूरववित हो सकती है जो आपकी Brain Function को नुक्षान पुछा सकती है एरपोर्ड या एरफोन का इस्तिमाल करते समय क्या साथधनी बरते हैं ऐसे में एरपोर्ड या एरफोन का उप्योग करते समय साथधनी बरतना बेर जुरूरी है बच्चों को एरफोन या एरपोर्ड का इस्तिमाल ना करने दें लब में समय तक एरफोर्स का इस्तेमाल ना करें, इसे कान की नसों पर दवाओ पड़ता है एरपोर्ड का लब में समय तक इस्तेमाल करने से आपकी ब्रेंज से जुरी समझ आप बर सकती है एयरपोर्ट्स को कम आवाज में ही सुनने की आदत डालें अच्छी क्वालिटी के एयरफोन एयरपोर्ट्स को खरीदें इसमें आवाज की लेबल कंपनी से चेक करने के बाद लोगों को दिया जाता है मेरा ऐसा मानना है डेने में आसामान बदलाव होने से कैंसर या ट्यूमर का खत्रा अधिक होता है यह पोर्ट्स वा एयरफोन से ब्रेंड कैंसर का कोई मामला प्रकास में नहीं आया है साथ ही इस पर आगे रिसर्च चल ला है मोबाइल यह से जोड़ी उपकरन व्यक्तियों की सुबधाओं के लिए कि दिए गए हैं लेकिन किसी भी बस्तू का लंबे समय तक इस्तिमाल करने से उसके कुछ समभवित नुक्सान भी देखने को मिलते हैं ऐसे में इलक्ट्रोनिक उपकरनों का साथ धानी से इस्तिमाल करें तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें अपसे बताएं धन्यवाद